ओम हनुमते नमः। नमस्कार मित्रों, मैं अविरल त्रिवेदी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल नेति। मित्रों, विशेष श्रृंखला के अंतर्गत आजकल हम कुंडली में बनने वाले विभिन्न तरीके के योगों के बारे में चर्चा कर रहे हैं। उसी श्रृंखला में आज बात करते हैं महाभाग्य योग की। ज्योतिष शास्त्र में एक महाभाग्य योग बनता है जिसका विशेष महत्व होता है। महाभाग्य योग राजयोग से भी अलग तरीके का योग होता है। इस योग में जन्मे जातक पर ईश्वर की विशेष कृपा होती है। इस योग से युक्त जातक अत्यंत भाग्यशाली होता है। यह जातक अपने भाग्य से अपने पूरे परिवार का नाम रोशन करता है। ऐसा जातक जीवन में सफलता अवश्य प्राप्त करता है। यह योग स्त्री व पुरुषों की कुंडली में अलग-अलग तरीके से बनता है। इस योग के लिए चार महत्वपूर्ण स्थितियां जिम्मेवार होती हैं। नंबर एक, पुरुष का जन्म दिन में व स्त्री का जन्म रात में होना चाहिए। नंबर दो, पुरुषों की जन्म पत्रिका में सूर्य विषम राशि में हो जबकि स्त्री का सम राशि में हो। नंबर तीन, पुरुष का जन्म विषय लग्न में व स्त्री का जन्म सम राशि में होना चाहिए। नंबर चार, पुरुषों का चंद्र विषम राशि में जबकि स्त्री सम राशि में हो। इन स्थितियों का जातक राजा के समान जीवन व्यतीत करता है। इस योग की सबसे बड़ी विशेषता यह है कि तीनों लग्न एक ही दिशा की तरफ इशारा करते हैं। इसके पीछे ज्योतिष का सबसे बड़ा नियम माना जाता है जिसे सुदर्शन सिद्धांत के नाम से जानते हैं। इसे सुदर्शन सिद्धांत ही कहते हैं। इस योग के फलदायी होने का कारण यही नियम है, इसीलिए यह अत्यंत खास है। इस नियम के अनुसार जब किसी फल का प्रतिपादन तीनों लग्नों के आधार पर होता है तो वह फल अवश्य प्राप्त होता है। श्री मोरारजी देसाई व श्रीमती इंदिरा गांधी की कुंडली में भी महाभाग्य योग बनता था। मित्रों, हमारे वीडियोज आपको कैसे लग रहे हैं? अगर अच्छे लग रहे हैं तो कृपया लाइक करिए, शेयर करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करिए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आभार। नमस्कार।